जैश्री गनिशाहिनम्ह दोस्तों, मैंनी हराजपुद हर दिन की तरह लेकर आई हूँ आपके लिए आज का राशीफल बताऊंगी आपको आपका दिन कैसा बीतेगा, क्या कुछ होगा खास, सारी बाते करेंगें लेकिन सबसे पहले, जन लोग आज बाते हैं, एनिवर्सरी हैं, कोई खास दिन है, आज के दिन की यह सारी शुब कामना है बहुत सारी लोग सवाल पूछ रहे थी कि लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, हमेशा कुछ न कुछ लगा रहता है तो सबसे पहली चीज़, अपने कर्मों को ठीक करें और दूसरा, भगवान भोले नाथ जो हैं, आपके जीवन की सारी मुश्किलों को दूर करते हैं और साथी साथ आपको अपने सवाल भी पूछने हैं, क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया था, कि हर दिन मैं एक लकी वीवर के सवाल का जवाब देती हूँ सवाल आपको अपना जो है, कैसे पूछना है, ये format भी बता देती हूँ, आपको अपने details देने हैं, full name, place, time of birth और आपका date of birth ये आपको देना है, और साथ ही साथ अपना सवाल लिख देना है, comment section में एसे सवाल पूछिए, हर दिन एक लकी वीवर के सवाल मैं यहाँ शामिल करूँगी, उसका जवाब भी आपको वीडियो के माध्यां से दूँगी तो पहले जालनेते हैं, पंचांग क्या है, फिर आप बताऊंगे आपको राशिफल और वीडियो के end में आज आपके जीवन की मुश्किलों को दूर करने का आसान सा उपाई दूँगी तो सबसे पहले एक नज़र डालते हैं, आज के पंचांग क्या है, अब बारी आपके राशिफल की शुरूआत करेंगे पहली राशिक किसान मेश राशि, भागयोदय होने वाला है, यानि कि भागय में बढ़ोतरी, आज के दिन हो सकता है, किसी ओफिस में या आपके व्यापारस थल पे, किसी सीनियर के साथ आपकी बहुत ही दिली बादचीत हो, यानि कि बहुत ही क्लोस कनेक्शन होगा आज आपका, साथी साथ पै पार्ट में कुछ इशू हो सकता है, और एक खास चीज, आज के दिन कोई आपको अपने मन की भावनाओं को आपसे शेर करेगा, आपके लिए महा उपाई क्या है, दिन को खास बनाना चाहते हैं, आज ओम नमश शवाय का यथा संभवजाब करें, लगी कलर आपके लिए र आज अपने आपको स्ट्रॉंग रखना है, पॉर्सनल लाइफ की बात कर लेते हैं, चाहे वो आपका प्रेम जीवन हो, वेवाहिक जीवन हो, या परिवार की बात हो, किसी को हेल्थ रिलेटेड इशू आने वाले हैं, स्वास्त जोड़ी समस्याएं आने वाली हैं, तो घर आज आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, कि अपने राज की बाते किसी से भी शेयर नहीं करनी है, क्योंकि आज आपकी इमेज पर सवाल आ सकता है, आज आपकी इस्जत पर बात आ सकते हैं, तो थोड़ा सा ध्यान दीजेगा, रिष्टों में अपनी बाते किसी पर साधा रहेगा, तो थोड़ा सा ध्यान करें, बजट बना के चलें, महा उपाए क्या है, दिन को अच्छा बनाना चाहते हैं, आज के दिन लाल चंदन का टीका माथे पर लगाना है आपको, लगी कलर भी आपके लिए रड ही है, लगी नमबर की बात करूँ है, वो है लाइफ के लिए भी है, यानि कि एमोशन में आप बहके किसी से भी कोई प्रॉमिस नहीं करना है, ना ही किसी से कोई आपको आज के दिन अपनी बाते शेयर करनी है, परसनल लाइफ में, तो थोड़ा सा ध्यान देना है, अपनी भावनाओं को आज उन्हें इंतर्क करना है, क्योंकि मन आज भी चैन रहेगा, मन आज चंचल रहेगा, साथी साथ, जो स्टुडेंट्स पढ़ाई करते हैं, दिन का उतरार्ध खास नहीं है, चोट लग सकती है, दुरघटना हो सकती है, बचके रही है, और पैसो की बात की जाए तो कोई आज आज आप से उधार मांग सकता है, सेहत के लिए हाथ से ओवराल दिखा जाए तो करकराशी वालों को हेल्थ इशूज तो थोड़े बहुत रहेंगे, लेकिन कोई बड़ी दिक्कत नहीं आने वाली है, महा उपाई क्या है, दिन को अच्छा बनाना चाहते हैं, आज के दिन आपको करना क्या है, गायत कारगर सिद्ध होने वाली है, कोशिश क्या करनी है, आपको कोई भी आप decision लेते हैं, तो उसमें किसी महिला की सहभागिता होनी चाहिए, यानि आप job करते हैं, बिजनस करते हैं, तो कोई decision ले रहे हैं, करना कुछ नहीं, simple, जिससे जादा trust है, जिससे जादा connected है, जिनको आ आवर्स है, आज के दिन थोड़ा सापको ध्यान देना होगा, आज के दिन partner से किसी बात को लेके बहस होने की संभावना है, जो married लोग है, एक चीज, आज आपके लिए जो आप अपने family planning के बारे में विचार कर रहे हैं, कहीं investment के बारे में विचार करने हैं, भी थोड़े स साथ आज घर की किसी जरूद की चीज़ पर आप जादा पैसे खर्च कर सकते हैं, महा उपाई, दिन को खास बनाना चाहते हैं, आज के दिन ओम का उचारन 108 बार करना है, अगर माला जाप कर सकते हैं, तो जरूर कीज़े, अगर वो नहीं कर सकते हैं, तो normal chant कीज़े, ओम का आज की नंबर की बात करूँ है, त्री और भाग स्थार के तौर पर मैं आपको दूँगी पांच में से साधे तीन स्थार, कन्या राशी, कन्या राशी वालों के लिए आज का दिन मिला जोला रहने वाला है, भागे के भरों से कोई भी काम मत कीजेगा, लग उतना जादा स साधी सांथ कुछ जो कन्या राशी वाले लोग हैं, आज ऑफिस पॉलिटिक्स के शिकार होने वाले हैं, मन से किस्थती आज ठीक नहीं रहेगी, तो इसलिए थोड़ा बचके रहने की जरूरत है, और एक खास चीज, आपने जहां आपका कार्य आप जहां करते हैं, जहां क काम करते हैं, दिल लगी करने से बचना हैं आपको, एक और खास चीज जो आपकी सिहत से जुड़ी हुए, पेट से या घुटनों से जुड़ी दिक्कते आने वाली है, समभलके रहना है, पैसे की बात की जाए, तो पैसा तो आपका नॉमल रहेगा, यानि आज के दिन पर साधा खर्चा नहीं होने वाला है, महा उपाई, दिन को खास बनाना चाहते हैं, आज कोशिश करें कि शिव जी को जला भी शेक करें आप, आपके लिए लगी कलर आज है, येलो लगी नंबर की बात करो, तो है थ्री और भागस्तार के तौर पर मैं आप पूदोंगी आज के दिन परिवार में किसी बड़े की मदद से आज आज आपके काम बनने वाले हैं, साथी दो रूठी लोगों को मिलाने का भी आप काम करने वाले हैं, जो सिंगल लोग है जिनके पार्टनर्स हैं, एक चीज का ध्यान दीजेगा, आज आपको कोई भी ऐसी चीज जिसक काम आपको नहीं करना है, किच्चन में काम करते समय ग्रहनियों को आज चोट लग सकती है, बहुत ही ध्यान देना है, साथी साथ आज के दिन पैसा कहीं से आने वाला है, और सेहत के लिहाद से आज का दिन आपकी स्किन रूलेटेड इशूज लेकर आएगा, तो थोड़ा स सावधान रहिएगा, महा उपाई दिन को खास बनाने के लिए, आज के दिन ओम गर गर पते नमा है, समंत्रो का उच्चारन करना है, लखी कलर आपके लिए आज है, रेड लखी नंबर की बात करूए है, वन और भाग स्थार के तौर पर मैं आपको दूँगी पांच में से व्रिष्चिक राशी, व्रिष्चिक राशी वालों के लिए आज गोल-गोल बाते करना अच्छा है, यानि सीधी बात मत कीज़ेगा, आज आपकी बातों से कोई आहत हो सकता है, जो बड़े बुजर्ग हैं, आज वो आपसे किसी बात को लेके खफा हो सकते हैं, आपके डि जिन लोगों की शादी के लिए कहीं बात चल रहे थी, रिष्टा फाइनल हो सकता है, आपका, महा उपाई, दिन को खास बनाना चाहते हैं, आज कोशिश करें किसी जर्द मन को कुछ पैसे दान में दिया, कुल खाना आप खिला सकते तो जरूर खिलाए, लगी कलर आपके ल ख्याल रखेगा, कोई भी अपनी चीजे खुद करने के बजाए, पार्टनर की भी सला जरूर लीजेगा, यानि आज के दिन आप में थोड़ा सा इगो देखने को मिलेगा, आपको ऐसा लगेगा कि आप नहीं खास हैं, तो यह नहीं करना है अगर पार्टनर्शुप में ब इसा खर्चा करवा सकता है, आप अपने वर्क स्टेशन के पास, अपने जहां काम करते हैं, अपने घर में एक पौधा लाएं, यानि इंडोर कोई प्लांट लाएं, और इंडोर प्लांट आज जरूर रखें, आपके लिए लिए लखी कलर आज ग्रीन है, लखी नंबर की बात करूं हो है, फोर और भागिस्टार के तौर पर में आपको दोंगी पांच में से चाल स्टार, मकर राशी, मकर राशी वालो के लिए आज उनकी बातों में उनकी परस्नालिटी में एक अजब सा निखार रहेगा, बातों में जादू रहेगा, कि आप हर किसी को इंप्र कि अचानक से आपको कहीं जाना पड़ सकता है, सिहत और धन के लिहाद से खर्चा काफी रहेगा, महा उपाई, दिन को खास बनाना चाहते हैं, तो आज कोशिश करें कि आप भोले नाच की पूजा जरूर करें, उनका दिन है, और साथ यगर चंद्रमा के बीज मंत्र का जा तो करना क्या है, पेशस रहा है, जी हाँ, कहते हैं, जिसन इंसान के पास पेशन्स हो, आपनी बहुत सारी चीज़ों को मुस्किलों को असानी पार कर लेता है, तो पेशंस रखें आज के दिन कॉम्हिराश्री वाले, पार्ट्णर के साथ किसी बात को लेके विवेद हो सकत किसी बात को लेके बहस हो सकती है करना क्या है कम बात कीजिए आज अपने जो भी आपके आसपास लोग है उनसे या अन्नेसेसरी बातों पर जादा उस बात को तिलकतार मत बनाईए उसको खीचिये मत हेल्थ की बात कर ली जाए तो आज के दिन चलने फिरने में दिखकते आ सकती है पैसा कहीं पसा हुआ था वो निकलेगा कुछ लोग जो है घर खरीदने के बारे में या फिर गाड़ी लेने के बारे में या कोई बड़ी चीज में इंवस्ट करने के बारे में विचार कर सकते ह उपाए दिन को खास बनाना चाहते हैं तो आज कन्याओं का अशिरवाद लीजिए आपके लिए लखी कलर आज है गोल्डन लखी नंबर की बात करूँ है वन और भाग स्थार के तौर पर में आपको दूंगी पांच में से साड़ी तूर मीन राशी कोशिश करनी है मीन राश किया है यातरा है योग में कारवारिक जीवन में ऐब में किसी बच्छे को और अव्रिध को लेकर आज आपचुंतित रहने वाले हैं您 को आज के दिन अपने सजने सववने पर वो पैसे खरच करने वाले हैं आप ओन-la अपना चेक अप अपना इलाज जरूर कराईए महा उपाय जान लेते हैं दिन को खास बनाना चाहते हैं आज के दिन जो है लाल चंदन का टीका माथे पर लगाना है लगी कलर रेड है लगी नंबर की बात करूँ है आज का दिन सभी 12 राशी वालों के लिए कैसा रहेगा आप यह तो बात हो गई आपके दिन के पूरे हाल की पंचांग की कि क्या शुब मोरत है किस समय में अच्छा काम करना है किस समय में नहीं करना है आपको एक और आपसे रिक्वेस्ट है कि आप सभी पंचांग देखते हैं अगर आपको हम अभी शुब मुरत अशुब मुरत बताते हैं चंद्र दियो ताज किस राशी में रहने वाले हैं राशेफल देखते हैं और अपना प्यार नहीं देते तो आपको कॉमेंट भी करना है वीडियो को लाइक करें शेयर करें कि बहुत ही मैनत से मैं आपके लिए हर दिन राशेफल लाती हूं और बहुत सारी लोगों का प्यार मिलता है तो उन सभी को तहे दिल से शुक्रियादा करूंगी मैं अब जाते जाते आपको आज के दिन का उपाई दे कर जाते मैंने आपको जैसा बताया था कि जीवन की जितनी भी अर्चने हैं वह आपकी दूर हो जाएंगी क्या करना है आपको आज का दिन भोले बाबा का है शिवजी का है तो आगर आपके काम में बार बार बढ़ाएं आजाती है कोई काम सोच नहीं कर पाते हैं करना क्या है जल लीजे उस में काले तिल मिला लेजिए और मंडे के दिन आगि काले तिल मिले जल से जो और मृ अबी शेक करना है शिवजी का ये आपको हर मनडे करना है करके देखिए मुश्किले आसान हो जाएगी जीवन आसान हो जाएगा और आपकी लाइफ बहुत अच्छी हो जाएगी क्योंकि बोले बाबा किसी को भी निराश नहीं करते हैं तो करके देखिए उपाई बाकी मेरी यही कामना रहेगी कि आप सभी के जीवन में आप सभी स्वस्त रहें, आप सभी निरोग आप सभी के पास किसी तरीकी के आपको दिक्कत ना हो वीडियो देखिए शेयर कीजिए और अपने कॉमेंट्स अपना प्यार बरसाईए कॉमेंट्स सेक्षन में जाके नमस्कार